I just want to be transparent. औरतों को हमेशा यही होता है कि ज़िंदगी में कोई भी प्रॉब्लम हो जाए, हम लोग सब ठीक कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, ये वाला जो स्टेटमेंट है कल ये छुटकन्नी जिज्जी के वीडियो में आपने सुना ही होगा। Welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग सब मज़े में होंगे और बिल्कुल बढ़िया होंगे, फर्स्ट क्लास होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगता है अभी का तो प्लीज़ चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, और अगर फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो ज़रूर लाइक भी करके जाइए, और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिए। भाई वहाँ पे बग्गा मामा की मैरिज शॉपिंग शुरू हो गई है, ठीक है, जिसमें वो लहंगा और क्या था शेरवानी सेकेंड हैंड, मतलब सेकेंड हैंड कहना चाहिए क्योंकि इन्होंने अपना इतने बड़े जो लेवल वाले यूट्यूबर्स हैं इन्होंने मतलब नई नहीं खरीदी और रेंट पे खरीदी है, जिसमें बग्गा कहता हुआ दिख रहा था कि भाई थोड़े से पैसे और अगर हम लोग मिला देते तो नहीं या नई ही आ जाती, लेकिन हम लोग दोबारा दोबारा नहीं पहनेंगे, इसलिए हम लोगों ने ये आ, लिया है आ, रेंट पे। जो भी ये शेरवानी वगैरह शॉपिंग करने ये लोग साथ में गए थे, इंक्लूडिंग बग्गी की मदर। सवाल ये आता है कि भाई यहाँ पे बग्गी की मदर थी, लेकिन जो छुटकन्नी जिज्जी और इनकी जो मदर थी वो क्यों नहीं थी, ठीक है। बाकी अकेले अकेले हमेशा शॉपिंग करना, चाहे वो सगाई की हो, आप देखिए ना, हमेशा अगर आप लोगों के घर में भी शादी है तो बहनों का बहुत ज़्यादा वो रहता है, और अगर चलो ठीक है, अगर तुम्हारी बहन शादीशुदा है, ससुराल में है तो तो भी समझ आता है, लेकिन वहाँ से आ, उनकी मदर आ रही है और यहाँ से कोई भी नहीं जा रहा है, मतलब छुटकन्नी तो एटलीस्ट जा ही सकती थी, लेकिन उसको भी लेके नहीं गए हैं। और जब टाइलें वो जो कौन सी थी, एंटी स्किट टाइलें, हाँ एंटी स्किट टाइलें जो जिज्जी टाइल्स ले देखने गई थी, जिज्जी को लेके गए थे, जिज्जी ने व्लॉग भी बनाया था। आज हम एक स्पेशल जगह पे जा रहे हैं जहाँ पे टाइल्स वगैरह दिखा रही थी, वॉशरूम के लिए, बेडरूम के लिए इनको कुछ टाइल्स खरीदनी थी जो इन्होंने अपनी वीडियोस में दिखाया भी है। अब बात ये आती है कि उस वीडियो में जिज्जी ने बहुत सारी ऐसी चीज़ें बोली हैं, मुझे मतलब ये लग रहा था कि वो ये कहना चाहती है कि मैंने बहुत सारी चीज़ें सोशल मीडिया पे अभी मैंने बताई नहीं है। कहीं ना कहीं सामने वाली पार्टी को इशारा करते हुए उसको खोटा सिक्का तक बोला जा रहा है, जबकि असलियत में सब लोग जानते हैं कि असली में कौन खरा है और कौन खोटा सिक्का। जिज्जी यानी कि छुटकन्नी जिज्जी हैं, ठीक है। अभी तक इन्होंने जितनी भी चीज़ें बताई हैं उसके अलावा कितनी चीज़ें रह गई, मुझे तो ये समझ नहीं आता। इनके हिसाब से अगर हम लोग इनकी लाइफ देख ले, तांडव लाइफ, उसमें जिज्जी ने क्या से क्या नहीं बोला। और जो ये कह रही थी ना कि उस दिन जब हम लोग विजिटेशन राइट्स के लिए जब हम लोग ढल अंकल क्या गए थे, वहाँ पे इन्होंने बदतमीज़ी करी थी, यानी कि इनके पेपर वाले हस्बैंड ने, और बच्चा सहम गया था। तो मुझे लगता है कि वो तो सहम छोड़ो, वो वाला जब आपने लाइव किया था जिज्जी, मुझे आज ही ये पॉइंट याद आया कि जब आप लाइव कर रही थी, आपकी गोदी में आपका छोटा बच्चा, बहुत छोटा बच्चा था, मुझे ये भी याद है आपने वाइट कलर का स्वेटर पहना हुआ था और बच्चे ने भी वाइट कलर का पहना हुआ था और वो बहुत परेशान भी हो रहा था, बट स्टिल आपको उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। आप लाइव में लगे हुए थे बोलने में कि देखो मुझे ये करना है, मुझे चाय बनानी है, मुझे वीडियो भी एडिट करना है, है ना। तो उस टाइम बच्चा आपका नहीं सहमा।
सामने वाले पार्टी पे एलिगेशंस लगाए जाओ लगाए जाओ लगाए जाओ अनलेस एंड अनटिल वो कुछ ना कहे। खैर अंकुश का वीडियो नहीं आया है, उसका रिप्लाई नहीं आया है और कहीं ना कहीं देखिए ये लोग यही चाहते हैं कि आ, हमको अपना घर बनवाना है, ठीक है। अभी आप लोगों को पता है कि शादी भी इनके घर पे आ रही है तो बहुत सारे खर्चे होंगे, है ना। वहाँ पे आप देख रहे हो बग्गी ले रही है अच्छी अच्छी साड़ियाँ तेरह तेरह हज़ार की, तो बग्गे ने बोल रखा होगा भाई तुम लोग खूब कमाओ, तुम लोग कमाओगे तभी घर बनेगा, है ना। अब जिज्जी कमाएंगी कैसे? खैर ये बात और है, ये सामने वाली पार्टी को बोलती है कि तुमने मेरा यूज़ किया व्यूज़ के लिए, है ना, अपने रिएक्शंस दूसरे चैनल पे भी डालोगे, इस चैनल पे भी डालोगे। बाकी मेरे को लग रहा है कि अंकुश का वीडियो उस चैनल पे भी आज तो नहीं आया है, वेट करते हैं आता है कि नहीं आता। जो दादी के एक्सप्रेशंस थे, दादी का रिएक्शन था अपने पोते से, अपने मिट्ठू से मिलके क्या है, उसका भी हम वेट कर रहे हैं। बाकी अंकुश के चैनल पे जो वीडियो आएगा उसका भी वेट कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे जो छुटकन्नी जिज्जी ने जो आ, बोला था कि यस कंटेंट कंटेंट की मुझे ज़रूरत नहीं, असली कंटेंट तो जिज्जी आप ही खेलते हो। हाँ, दूसरों को बोलने से पहले आप सोचो, आपका तो फटाफट वीडियो आ गया और उसमें भी टॉन्ट मारा गया, खोटा सिक्का, जब अपना ही सिक्का खोटा हो, कहीं ना कहीं अपने हस्बैंड को ही बोल रही थी, ठीक है भगवान ने चाहा तो हम उसको खोटे को सही कर लेंगे। आपने बोला कि इंसान कितना झुके, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें उन्होंने कल की वीडियो में बोली हैं। अच्छा, कुछ चीज़ों पे मैं अगर गौर फरमाऊंगी तो जीजी ने एक पॉइंट यहाँ पे बोला था कि लड़कियों के लिए ज़िंदगी बहुत टफ होती है, लड़की को सब सोचते हैं यही गलत होगी, उसको गलत नज़र से देखते हैं, आ, इसने ही सब किया होगा। मैं यहाँ पे ये कहना चाहती हूँ कि लोग गलत नज़र से नहीं देखते हैं, ठीक है। अगर आपने कुछ गलत किया है तभी लोग आपको गलत नज़र से देखेंगे, यानी कि आप पे ब्लेम लगाएंगे। कोई पागल नहीं है जो उठ के ऐसी बस नशा, मतलब जैसे आप लोग वीडियोस में आ जाते हो, मुझे तो लगता है कई बार ऐसे बिना ऐसा लगता है कि बस सस्ता नशा करके आ गए और कुछ भी अंट शंट बोलना शुरू कर गया कर रहे हो, ठीक है। तो अगर आपको कोई बोल रहा है तो पक्का आपने कुछ किया है तभी आप पे एलिगेशंस लगाए जाते हैं, ठीक है। कोई ऐसी उठ के नहीं बोलेगा किसी को, यार किसी को क्या मतलब, कोई बोलेगा कि तुमने ये किया तुमने ये किया, ठीक है, अनलेस एंड अनटिल आपने वो किया। आपके घर में आके आपके ससुराल में आपने अपने मायके वालों से अपनी सासू माँ को पिटवाया तो लोग इसमें गलत नहीं करेंगे। अगर आप अपने ही पति को खाना देने के बदले वहाँ पे कहती थी कि अब मुझे इस कुत्ते को खाना देना पड़ेगा, तो आपने किया तभी लोग बोल रहे हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे ये जो वुमेन कार्ड तुमने खेला था ना कि औरत मतलब सेक्रीफाइस, आपने कब सेक्रीफाइस किया, आपने कौन सा सेक्रीफाइस किया अपने ससुराल साइड के लिए? आपका सेक्रीफाइस अगर हमें दिखता है शुरू से आपका यूज़ किया गया, आपके मायके वालों ने आपका यूज़ किया है टू गेन डॉलर्स, ठीक है। आज भी यूज़ हो रहा है, दो दो चैनल बना दिए गए हैं, ठीक है। दो चैनल्स बन गए तो ज़्यादा डॉलर आएंगे। ससुराल नाम पे कंट्रोवर्सी करो, व्यूज़ डॉलर कमाओ और अपना घर रौन के बढ़ाओ, टाइलें लगवाओ, ठीक है। फिर ये जो मारपीट खाना, गाली खाना, खाना नहीं बनाया तो गलती इसकी, ये सब चीज़ें जो तुमने कहीं ना कहीं इशारों इशारों में बोली है, कहीं ना कहीं तुमने अपने पेपर वाले हस्बैंड के लिए बोली गई है। तो मैं यहाँ पे ये कहना चाहती हूँ कि आप बताओ, घर का ध्यान रखना, घर का सारा काम करना, एक जो सबकी कहते हैं ना कि सबके ध्यान रखना, सबको provide time to time breakfast lunch dinner provide करना, ये घर की जो लेडी होती है, जो घर की कहते हैं अन्नपूर्णा कहते हैं एक औरत को, वो सबका ध्यान रखती है, फिर अपना भी ध्यान रखती है, सब कुछ करती है, ठीक है। लेकिन तुमने इस चीज़ को भी क्या बोल दिया कि मैं सबका ध्यान रखती थी, मतलब आप ये कहना चाहते हो कि मैं ससुराल में ध्यान रखती थी? आपका ये सारी चीज़ें मुझे लगता है आपके यहाँ पे ससुराल में नहीं, मायके में। आपने खुद ही कुछ दिन पहले बोला था कि मेरा ज़्यादा से ज़्यादा टाइम किचन में जाता है। आप एक एक बंदे का इंडिविजुअली बहुत ध्यान रखते हो। डिटॉक्स ड्रिंक तो आप दो दिन दिखा, उसके बाद तो दिखा ही नहीं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपकी ससुराल में नहीं, यहाँ पे आप करते हो, पूरे दिन काम कर रहे होते हो, साथ साथ दो दो चैनलों पे वीडियोस भी अपलोड कर रहे हो और बच्चे को भी देख रहे हो, साथ साथ घर भी देख रहे हो, ठीक है। और वहाँ पे खाना आपको दिया जाता था क्योंकि प्रेगनेंसी पीरियड आपने वहाँ पे निकाला। आपकी जैसी सेल्फिश बहू नहीं देखी आपने अपनी उसी सास को जिसने आपकी सेवा करी, हमने देखा है। अब आप देखिए कितना भी बोलो, कितना भी बोलो, ऐसा तो नहीं है क्योंकि हस्बैंड वाइफ दोनों व्लॉगिंग करते थे। हमेशा आपकी सास कभी आपको कुछ दे रही है, कभी दलिया बना के दे रही है, कभी फ्रूट्स कट करके दे रही है, सब्जी हमेशा वो बनाते हुए किचन में दिखती थी आप, या फिर थोड़े बहुत बर्तन साफ करते हुए दिखती थी, ठीक है। तो हमेशा जो खाना प्रोवाइड किया है वो सासू माँ ने ही किया है उस घर में, अगर हम लोग देखें तो तो खाने की ध्यान वो रखती थी, ठीक है। आप यहाँ पे ये चीज़ दिखाना चाहते हो कि मैंने इतना किया किया किया, लेकिन जितना किया आपने उससे ज़्यादा उनके लिए गलत गलत किया। मतलब आप देख लो सोशल मीडिया पे आपने उनकी कितनी ऐसी की तैसी करवाई है। फिर इन्होंने कल जो वीडियो में बहुत सारी चीज़ें बोली कि मेरी लाइफ की हिस्ट्री हर लड़की की लड़की की लाइफ की स्टोरी है। कहीं ना कहीं वुमेन सपोर्ट लिया जा रहा है यहाँ पे, अपने आप को दिखाया जा रहा है कि मैं बहुत बेचारी, मैं लाचार, मेरे साथ हुआ गलत है। और औरतों में इतना ज़्यादा पेशेंस होता है, वो तब बोलती है जब पानी क्रॉस होके चला जाता है। तो यहाँ पे तो मैं कहना चाहती हूँ कि पेशेंस हमने जितना अंकुश में देखा है, आप देखिए उस फादर को अपने बच्चे से दो साल तक मिलने नहीं दिया गया। अभी वो विजिटेशन राइट्स पे मिला है, उसमें भी मैडम की तरफ से चलो चले, है ना, बीच में एकदम से अपने भाई को, ताकि वो तड़पे, तड़पाने की हद देखिए, जेलसी देखिए कि कॉपीराइट स्ट्राइक भी दी गई। तो साफ कुछ दिख रहा है। आप कहते हो ना ट्रांसपेरेंट, मतलब इधर वाला जो डायलॉग है अब यहाँ पे जिज्जी ने कॉपी करना शुरू कर दिया। तो ट्रांसपेरेंट एक्चुअली में कौन है ये सबने देखा है, ठीक है। तो बड़ी बड़ी चीज़ें इन्होंने बोली थी, पेशेंस वाली बात, पेशेंस मुझे लगता है कि आप में है ही नहीं। पेशेंस होता तो वहाँ पे रहती, ठीक है, वहाँ पे रह के सब कुछ सॉर्ट आउट करती और झूठा केस नहीं करती, झूठे इल्ज़ाम किसी पे नहीं लगाती, सिर्फ चैनल की वजह से, कुछ व्यूज़ के चक्कर में, डॉलर्स की वजह से।
और आपने ये भी कहा कि सब कुछ अकेले सहना पड़ता है, सब लोग साथ में होते हैं, लेकिन इमोशनल है ना, आपको स्ट्रांग बनना पड़ता है, मेंटली स्ट्रांग बनो, कहीं ना कहीं फिजिकली स्ट्रांग बनो। देखो मेरे को, देखो मेरे को इतनी सारी <laughs> विटामिन बी ट्वेल्व है ना, वाइटामिन्स मैं ले रही हूँ, इंजेक्शन्स ले रही हूँ विटामिन बी ट्वेल्व के, और बीमारियाँ लग गई। तो जिज्जी आपको तो थायराइड पहले से ही था, और मेन बात अगर इस बीमारी को आप विटामिन बोल रहे हो कि आपकी विटामिन की कमी हो गई, तो आज के टाइम पे बहुत सारे लोग हैं जो कि वेजिटेरियन डाइट पे होते हैं, उनकी विटामिन्स की डेफिशिएंसी हो जाती है, अच्छे अच्छों में हो जाती है। तुम यहाँ पे इस चीज़ का ब्लेम भी उन लोगों पे नहीं दे सकती हो तुम, ठीक है। तो यहाँ पे आके कुछ भी अंट शंट बोलने से अच्छा है कि थोड़ा दिमाग लगा के सोच समझ के बोलो। आप फिर से कह रही थी कि मन में बहुत कुछ है, आई वॉन्ट टू से, मैं I want to be transparent, है ना, लेकिन काफ़ी चीज़ें मैं नहीं बोल पा रही हूँ। आई लव माई ऑडियंस जो सपोर्ट करते हैं। कुल मिला के आज की वीडियो में सिर्फ फोर्टी फाइव कमेंट्स आए हैं जो इनके फेवर में ही है। ऑफ कोर्स जो असलियत जो इनको दिखाते हैं आईना, उनको ब्लॉक कर दिया गया हमेशा की तरह। तो मेरा कहने का मतलब ये था कि आज की वीडियो में भी फिर से इन्होंने जो एक वुमेन कार्ड खेलने की कोशिश करी थी, सब लेडीज़ स्ट्रांग रहो, ठीक है। तो जितना स्ट्रगल होता है एक औरत का, उतना ही स्ट्रगल एक आदमी का भी होता है, ठीक है। यह है कि तुम रो सकती हो, आदमी रोता नहीं है। और अगर आदमी के इमोशंस होते हैं, उसके बच्चे के लिए उसके इमोशंस थे, तो उसका भी इन्होंने ड्रामा बताया गया, उसको भी ड्रामा बताया। हम्म? फिर बट आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए, बहुत ज़्यादा प्यार करना चाहिए, अपनी कीमत जानो, बहुत ज़्यादा प्यार करो। मतलब इनके हिसाब से तुम हस्बैंड को अगर ये बोल रहे हो कि नहीं अब इस कुत्ते को भी मुझे खाना देना होगा, तो ये सही है क्या? ये एटीट्यूड सही है क्या? ये एटीट्यूड सही है? आप लोग, आप खुद ही बताइए आप लोग। हाँ, आप लोग अपने ही हस्बैंड को अपने जिज्जा जी और अपने भाई से पिटवा रहे हो कोविड टाइम पे अपने ससुराल में और हंस रहे हो, क्या ये एटीट्यूड सही है? और जिज्जी ने ये भी बोला है कि थोड़ी बातें दिल में रखो, जब टाइम आएगा खुल के बोलेंगे। मेरी दादी बोलती थी कि बातें इंसान के साथ ही जाती हैं, उसके गोले बन जाते हैं। भैया कितनी बातें हैं तुम्हारे पास, लेकिन जो काम की बातें होती हैं वो कोई है ही नहीं। जब हम लोग कहते हैं एक्चुअली में वॉयलेंस है, हुआ था आपके साथ, तो प्लीज़ आप प्रूफ के साथ आओ, आप बताओ, हम लोग आपको सपोर्ट करेंगे, बिल्कुल हम लोग आपको सपोर्ट करेंगे। लेकिन आपने आज तक कुछ भी नहीं बता पाए, सिर्फ ये बोलने से कि मेरे पास, मेरे साथ गलत फिजिकल वायलेंस और मेंटल मुझे परेशान किया गया और ये सब चीज़ें, एक्चुअली में आपके पास कुछ नहीं है बोलने के लिए, प्रूफ नहीं है। सामने वाले के लिए एक्यूरेट जो एविडेंसेस होते हैं उसके साथ आपको आना चाहिए। फिर जीजी कहती मेरे बाल ख़राब हो गए, मुझे कटवाने हैं, मेरे पिंपल हो गए, है ना, <laughs> मीठा खाने की वजह से। और फ्लो के साथ कह रही थी बार बार इस चीज़ पे कि ज़िंदगी में फ़्लो के साथ चलो, जितना ज़रूरी हो उतना बोलो, ज़िंदगी को जियो। मैंने बहुत टाइम टेंशन में ख़राब कर दिया, इसलिए आज इंजेक्शन लग रहे हैं, विटामिन कम हो गया, फाइनेंशियल लॉस हो रहा है, मेंटल लॉस हो रहा है। बिल्कुल मेंटल लॉस तो तुम्हारा हो रहा है, ये बात तो सच है, दिमाग तुम्हारे अंदर बहुत कम है, ठीक है। लेकिन बात रही और चीज़ों का ब्लेम भी तुम सामने पार्टी पे फोड़ने की कोशिश कर रही हो, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। खोटा सिक्का तुम थी, तुमने अपनी शादीशुदा लाइफ अच्छा खासा सब कुछ दिया था तुम्हारे पास, ठीक है, लेकिन सिर्फ कुछ लोगों की बात में आके और बहन, अगर बहन का सिस्टर का Channel खुल रहा था तो उसकी मेहनत होती, उसका थंबनेल्स होते, उसकी अपलोडिंग होती, उसका कंटेंट होता, तुम्हें इतनी मिर्ची क्यों लगी? जब किसी का Channel खुलता है तो इनके परिवार को इतनी मिर्ची क्यों लगती है? मेरा क्वेश्चन ये है। चाहे रिश्तेदार हो, रिश्तेदारों से रिलेशन ख़त्म कर देते हैं ये लोग, इस तरह के तो लोग हैं। खैर अब बग्गी आएगी और जिस तरह से आज बग्गी हैंडल कर रही थी वीडियोस में कैमरा, व्लॉगिंग, तो मुझे तो यही लग रहा है कि उसका भी Channel जल्दी ही खुलेगा दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching. और जाने से पहले मैं कहना चाहती हूँ, इससे पहले भी मैंने वीडियोस डाली है, जिसने नहीं देखा ज़रूर देख लीजिएगा। Bye bye and take care.